जब दहाई का अंक समान दिया हो तब दो सेकंड में गुणा कैसे कर सकते हैं। देखें यहाँ पर सबसे पहले हमको करना है इकाई गुणा इकाई। तो इकाई गुणा इकाई कितना होता है, तो तीन छिंग अठारह, तो मैं यहाँ अठारह लिख दिया हूँ। तो दूसरे स्टेप में हम देखते हैं कि इकाई प्लस इकाई यानी छः और तीन नौ और गुणा दहाई से करते हैं तो हमारा हो जाएगा नौ चौक छत्तीस। और तीसरे स्टेप हम करते हैं दहाई गुणा दहाई करते हैं तो चार चौक सोलह हो जाता है। अब इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो देखेंगे हम यहाँ पर पहला स्टेप में है तो यहाँ पर आ गया आठ हासिल एक, छत्तीस और एक सैंतीस हो जाता है, सैंतीस की सात हासिल आई तीन, तीन इसमें जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है हमारा उन्नीस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।